YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
नमस्कार, मैं हूँ अवंतिका यादव और आप देख रहे हैं मैं बेटी हूँ। आज जिस बेटी से हम आपको मिलवाने वाले हैं, ये बेटी सुरों की मालकिन है और इसके साथ ही बेबी सोनिया के नाम से पहले ये बेटी मशहूर हुई, उसके बाद में आज बॉलीवुड में भी ये बेटी अपनी एक छाप छोड़ने में कामयाब रही है। इस बेटी से हम आपको मिलवाएंगे, लेकिन उससे पहले उसकी एक झलक आप देखिए।
बाग उजाड़ गए, बाग उजाड़ गए, खिलने से पहले पंछी बिछड़ गए, मिलने से पहले पंछी बिछड़ गए, मिलने से पहले।
तो हमारे साथ आज मौजूद है सोनिया। बहुत स्वागत है सोनिया आपका मैं बेटी हूँ मैं।
नमस्कार।
नमस्कार सोनिया, 19 साल की आप महज अभी हैं, लेकिन जिस तरह के आप गाने गाती हैं, लाइक आपकी आवाज से कोई नहीं पहचान सकता कि 19 साल की एक लड़की जो है इन गानों को गा रही है। वो आवाज कहाँ से आती है?
I don't know, मेरे हिसाब से शायद ये गॉड गिफ्ट है मेरे लिए। और उन्नीस साल कह सकते हो, पर मेरा एक्सपीरियंस ये कहता है कि मैंने बचपन से बहुत मेहनत करी है एंड अभी भी इनफैक्ट अब मेरी मेहनत डबल हो चुकी है, तो इस वजह से वो इस एज में वो चीज़ नज़र आती है लोगों को कि
बचपन से लेकर आपने ढाई साल की उम्र में गाना गाना शुरू किया था और तब से लेकर अब तक का ये पूरा सफर कैसा रहा?
आ, बहुत सारी चीज़ें मैंने सीखी हैं अपनी लाइफ में आज तक। मतलब लाइफ मेरी बहुत छोटी सी है, पर इतनी सी एज में मैंने बड़ा कुछ सीखा। ढाई साल की एज में मुझे याद है कि ऐसा मेरी मम्मी कहती है कि जब मैं बहुत छोटी हुआ करती थी, मुझे पहले डांस का बहुत शौक था, मैं कथक करा करती थी एंड मैंने कथक में डिप्लोमा किया हुआ है।
हम्म।
और मेरे चार भाई हैं और मेरी फैमिली में एक माहौल था, मेरे पापा को बड़ा शौक था गाने का, बट uh, मेरे दादाजी ने उनको सपोर्ट नहीं किया, तो फिर मेरे डैडी बेल्ट की जॉब में आ गए। Then उनको जो शौक था वो आया बच्चों के लिए कि हाँ मेरे बच्चे कुछ अच्छा कर जाए। एंड then मैं उनके पास जाके बैठ जाती थी, उनको सुनती थी, सुनते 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 एक दिन मुझे लगा कि यार मुझे भी सीखना चाहिए म्यूज़िक में कुछ, और फिर मैं गाने लगी। तो पहले तो भाई मेरे बड़ा मजाक बनाते थे कि हाँ आ गई ये वो, बाद में फिर आ, मैं रियाज करती रही, मैं गाती रही, मेरे पापा मुझे सिखाते रहे और फैमिली की सपोर्ट मुझे बहुत रही, जिसकी वजह से फिर मैंने कॉम्पिटिशन्स में गई, सिंगिंग कॉम्पिटिशन्स थे। दिल्ली में कॉम्पिटिशन होता है संगम कला ग्रुप, जिसमें से बहुत सारे सोनू निगम, सुनिधि चौहान एंड बहुत सारे बड़े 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 कलाकार उसमें से निकले हैं।
हम्म।
तो मुझे वहाँ जाने का मौका मिला। उस टाइम पे मुझे इतना ज़्यादा नहीं आता था, मतलब जिसको बोलते हैं कि प्रॉपर ट्रेनिंग लेना, बट मैं वहाँ गई और मेरा, मेरी मेहनत कह सकते हैं इसको आपकी, मैं बहुत छोटी थी, बच्चे खेला करते थे, बाहर जाना, उन्होंने टॉफ़ीज़ खानी, ये खाना वो खाना, और मैंने बचपन से बड़ा सोबर, जिसको बोलते हैं ना, बड़ा सादा सा खाना खाया, बहुत रियाज़ किया। सुबह चार बजे उठ जाती थी मैं और पूजा पाठ करनी, स्टडी करनी, ये करना वो करना, मतलब बिल्कुल ऐसा टाइट था मेरा शेड्यूल।
हम्म।
जिस टाइम पे बच्चे खेलते हैं कूदते हैं, तो मैंने इस चीज़ पे टाइम दिया। और फिर धीरे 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 मेरा सबसे पहला रियलिटी शो था Amul star voice of India Chhote Ustaad, तो वो भी मेरी ज़िंदगी का एक टर्निंग पॉइंट था, एक एक मेरे लिए जिसको मैं बोलती हूँ कि मेरा ड्रीम। मुझे आज भी नहीं यकीन होता कि हाँ मैंने ऐसा कुछ अपनी लाइफ में कर दिया। और उसके बाद फिर भगवान ने अपने आप रास्ते दिखाए, मैंने मेहनत करी, ईमानदारी से मेहनत करी।
हम्म।
जिस जिस चीज़ में पापा मम्मी ने मुझे सपोर्ट की, मेरे भाइयों ने सपोर्ट करी, जिस फील्ड में मुझे भेजा, जो जो करने के लिए मैंने बोला, उन्होंने मेरे पे विश्वास किया एंड मैंने भी उस चीज़ पे अमल करके दिखा।
लेकिन सोनिया, हम जो गाना सुना भी रहे हैं यहाँ पर दर्शकों को, कैसे उन्हें यकीन हो कि ये वही सोनिया है? एक बार इसकी दो लाइनें हो जाए जिसने बॉलीवुड में जो है अपनी एक छाप छोड़ दी है अब।
बिल्कुल, मतलब मेरा काम ही आ, गाना है और मतलब मेरा पैशन है ये, तो उसके बिना तो मैं, अगर आप नहीं भी बोलते मैं तो भी गाती। हो, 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 हो रेशम का, रेशम का रुमाल गले में डाल के तू आ जाना यो डुड मेरे माँ, माँ दिल्ली का सुरमा लगा के अरे खड़ी हूँ क्लब के दरवाजे पे, हो, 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 हो रेशम का, अरे दिल भर मेरे मैं बढ़िया तू फाइन, मैं तेरी और तू mine, I just want to say हो, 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 हो रेशम का।
आपके ऊपर वाकई में माँ सरस्वती का आशीर्वाद है।
Thank you so much.
लेकिन ये आवाज कैसे बनी? लाइक आपने, क्योंकि जगराते ही आपने काफी किए, वहां से बेस बना।
एक चीज़ कह सकते हैं कि पापा का जो भी शौक था उनका नहीं हो पाया तो वो बच्चों में आया।
हम्म।
और आवाज़ का मुझे नहीं पता कि कैसे आया। इनफैक्ट मुझे बहुत सारे मेरे फ्रेंड्स मुझे कहते हैं कि यार आवाज़ से तो लगती है कि तो बहुत मैच्योर। मेरी आवाज़ ऐसी हुई है, शायद इसको गॉड गिफ्ट कह सकते हैं। मैं गॉड गिफ्टेड ही हूँ, मतलब जो मुझे वोकल माँ सरस्वती ने दी है। और सबसे बड़ी बात कि मैं जहाँ रहती हूँ, मेरे घर से बिल्कुल सामने माँ सरस्वती का असली मंदिर है और गंगा यमुना सरस्वती, मतलब जिनको हम त्रिवेणी कहते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
और मेरे घर से जहाँ बाहर की तरफ हम निकलते हैं तो सामने माता की जोत जलती नजर आती है। तो एक, और वैसे भी मैं शर्मा हूँ, हम लोग ब्राह्मण हैं और हमारी श्रद्धा बहुत होती है इन सब चीज़ों में।
हाँ।
एक मेहनत माँ बाप का आशीर्वाद, बड़ों का आशीर्वाद और भगवान की थोड़ी बहुत पूजा, तो ये उनका ही आशीर्वाद है कि ऐसी वोकल, ऐसा गला मुझे दिया उन्होंने।
आपको माँ सरस्वती का आशीर्वाद तो आपके ऊपर ज़ाहिर तौर पर है और साथ ही घर के सामने मंदिर था तो वहाँ से उनका आशीर्वाद बना रहता था।
बिल्कुल, मैं रोज जाती थी सुबह चार बजे उठ के, मैं रोज सुबह जाती थी।
और हाँ।
मुझे पता नहीं क्या जुनून सवार हुआ, मैंने रोज सुबह चार बजे उठना, माता के मंदिर में जाके सबसे, मेरे को एक होता था कि मैंने सबसे पहले जाना है। वो माता का जो दरबार खुलता था मैं पहले ही सामने बैठी होती थी कि मैं पहले हूँ, मतलब मैं फर्स्ट हूँ, मुझे पहले देखना है।
हम्म। उसके बाद में आपकी शुरुआत भी हुई तो वो जागरण से हुई।
शुरुआत मेरी हुई पहले तो सोनिया गांधी जी से, मैंने उनके सामने परफॉर्म किया।
हम्म।
फिर उसके बाद मैं
माता की भेंटें आपने गानी शुरू की उसके बाद।
भेंटे गाने शुरू करी। फिर मेरा पहला कंपटीशन था संगम कला ग्रुप, और फिर मेरा
हम्म। माता की भेंटें आपने गई हैं, माता का आशीर्वाद आप पर है, तो एक भेंट माता की यहाँ पर।
हाँ, मैं भेंट गाने से पहले सबको एक बात और भी बताऊंगी कि जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं, जितनी भी जनता मुझे देख रही है, कि मेरी बहुत जल्द एक माता की एल्बम आ रही है भेंटों की, और जिसका म्यूज़िक मास्टर सलीम जी ने किया।
हम्म।
इनफैक्ट वो YouTube पे इतना ज़्यादा viral हो चुकी है, मेरी खुद की भेंट की मुझे यकीन नहीं होता कि वो मैंने गाया है।
अच्छा।
तो जो आने वाली भेंटें हैं उसमें से एक भेंट मैं आप सभी को सुना देती हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए एडवांस में सुना रहे हैं, अभी रिलीज भी नहीं हुई है, रिलीज से पहले आपको सुना रहे हैं।
नेक्स्ट मंथ रिलीज हो रही है, वो सरप्राइज है सबके लिए। और वैसे आप YouTube पे जाके भी सर्च कर सकते हैं जो मैं सुनाने जा रही हूँ। रंग चढ़ गया मादा लाल लाल रंग चढ़ गया मादा लाल लाल, रंग चढ़ गया मादा लाल लाल रंग चढ़ गया मादा लाल लाल, अज ऐसी होई कमाल लाल रंग चढ़ गया मादा लाल रंग चढ़ गया मादा लाल लाल रंग चढ़ गया मादा लाल।
बहुत ही खूबसूरत आपने वाकई में, मतलब भक्ति में एक डूब जाए कोई भी यहाँ पर जो भक्त है, जो भी माँ का दीवाना है, तो वाकई में इतना खूबसूरत आप गाती हैं और माँ की भेंटें तो अपने आप में जो है भक्ति में इतना जो है पूरा माहौल बना देती हैं।
Thank you.
लेकिन सोनिया, इसके साथ ही आपने, क्योंकि माता की भेंटें आप गाती थी, जब आपने स्टेज शोज भी उसके बाद में जो है करने शुरू किया, अभी भी आप स्टेज शोज करती हैं, जब आपने पहला स्टेज शो किया था वो एक्सपीरियंस कैसा रहा?
जी बिल्कुल। Um, मतलब जिसको मैंने बोला कि मेरी लाइफ का टर्निंग पॉइंट था, मैं बता नहीं सकती कि वो एक्सपीरियंस कैसा था। मतलब इतने सारे फैंस मेरे सामने खड़े थे और उस टाइम पे मुझे ये होता था जब मैं कहीं से निकलती थी, इनफैक्ट आज भी आ, मैं कहीं से निकलती हूँ लोग मुझे पहचान लेते हैं, तो वो छोटी छोटी चीज़ें मुझे इतनी अच्छी लगती है। और जब मेरा पहला स्टेज शो था, मैं सामने खड़ी हूँ और इतने सारी ऑडियंस देख के लोगों को अक्सर घबराहट हो जाती है, बट मेरे अंदर कॉन्फिडेंस आया कि यार कमाल की बात है कि आज मुझे जो मेरा सपना था कि मैं कभी इतने लोगों के बीच में खड़े होकर गाऊं, तो वो मेरा सपना पूरा हुआ और बहुत मज़ा आया था।
हम्म।
मुझे आज भी वो दिन याद है।
बॉलीवुड की अपॉर्चुनिटी आपको कैसे मिली?
बॉलीवुड में मैंने जो जीता सुपरस्टार एक रियलिटी शो था जिसमें आप जाके अगर आप देखें तो बहुत मतलब अपने आप में जो लोग आज के टाइम में सिंगर हैं वो सब लोग आए थे, उन सब में सब लोग कंटेस्टेंट्स थे, तो हमारा आपस में कंपटीशन था।
हम्म।
तो उस दौरान मैंने एक परफॉर्मेंस दी थी आ ज़रा करीब से सुनिधि जी का।
हम्म।
तो उस परफॉर्मेंस में मैं परफॉर्मर ऑफ द डे बनी थी एंड जजेस ने स्टैंडिंग ओवेशन मुझे दी थी, सब मतलब बहुत अच्छी मेरी बेस्ट परफॉर्मेंस रही थी। तो उसमें तोशी भी कंटेस्टेंट थे, तो तोशी बैठे हुए थे, तोशी साबरी म्यूजिक डायरेक्टर है, तो उन्होंने मुझे बोला था कि हम इस लड़की को हमें मुझे चांस देना और ये मतलब है, उन्होंने बहुत तारीफ़ की थी।
हम्म।
तो फिर उसके बाद सडनली एक बार रात को मेरा मेरा कुछ दिनों से गला बहुत ज़्यादा ख़राब था, मतलब इतना ख़राब था कि आ, मैं बोल भी नहीं पा रही थी, एकदम कोल्ड हुआ पड़ा था, गला जकड़ा पड़ा था।
हम्म।
रात को दो बजे मेरे पास कॉल आता है कि सोनिया स्टूडियो आ जाओ। और मेरे लिए ऐसा था कि यार रात को दो बजे, मतलब मैं इस टाइम पे जाऊँ, और मेरे साथ मेरे भैया थे, हम लोग स्टूडियो में पहुँचे और मैं इस टाइम पे कह रही हूँ कि नहीं तो मैं नहीं गा पाऊँगी भैया प्लीज़ मेरे से नहीं गाया जाएगा।
हम्म। हाँ।
It's like Sonia गा सकती है, कॉन्फिडेंस होना चाहिए ये वो। तो मैं थोड़ा सा ना हुआ कि यार मैं गा सकती हूँ, और मैं माइक के सामने गई, गला बहुत ख़राब था, मतलब अक्सर हम लोग ना माइक को ऐसे फेस करते हैं, मैंने माइक को यहाँ रखा मेरी हाइट से ऊपर एंड मैंने ऐसे गला किया और माता रानी का नाम लिया और गा दिया।
हम्म। हाँ। हाँ।
और मेरा गला ना बहुत क्रैक हो रहा था, मतलब बहुत मैच्योर आवाज़ आ रही थी।
हम्म।
तो उन्होंने बोला कि मुझे यही चाहिए, मुझे यही वोकल चाहिए, मुझे अगर मुझे नॉर्मल वोकल चाहिए हो तो मेरे पास बहुत सारे सिंगर्स हैं, मुझे यही चाहिए।
हाँ। बिल्कुल।
और फिर हो सकता है कि माता रानी ने ऐसा किया, हो सकता है इसमें भलाई थी मेरी वो वोकल।
हम्म।
और गाया इस लो, इस गाने को बहुत सारे लोगों ने गाया था, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगी, बहुत अपने आप में शख्सियत है, उन, उन सबने गाया।
हम्म।
बट हो सकता है कि मेरी गले में वो जो क्रैक हो रही थी वोकल जो भी कुछ था वो पसंद आया डायरेक्टर इंद्र कुमार जी को, और फिर ये मेरा मूवी का पहला ब्रेक था। एंड then second break दिल लगी कुड़ी गुजरात दी स्वीटी वेट्स एनआरआई मुझे मैंने गाया, सेम सेम ऐसे हुआ, मैं सेम कोल्ड था मुझे, मुझे जयदेव जी का कॉल आता है, सोनिया स्टूडियो आ जा कुछ करते हैं।
बिल्कुल, इसका मैं जिक्र करने ही वाली थी अभी। हाँ।
मैं आई, यार मैंने गाना बनाया, सुन कैसा लग रहा है।
हम्म।
तो मैंने सुना, मैंने कहा दिल लगी कुड़ी गुजरात दी तो अपने आप में हिट है पंजाब का।
हम्म।
And I was like sir मेरा गला बड़ा ख़राब है। कह रहे हैं ये एक्सक्यूज़ नहीं चाहिए मुझे, गा।
हाँ।
और फिर सेम गला ख़राब था वैसे ही, और मुझे दो मिनट पहले लिरिक्स मिली है, मैं पढ़ते पढ़ते गा रही हूँ, कहते डन। मैंने कहा सर रिटेक नहीं चाहिए, डन। और फिर मेरा वो दूसरा ब्रेक था। फिर पंजाबी मूवीज़ में मैंने गाया, और अब धीरे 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 मतलब जितनी बार भी मैंने गाया मेरा गला ख़राब ही था।
दिल लगी कुड़ी का हम्म। दिल लगी कुड़ी जो है वो रिमिक्स आपने क्योंकि वो गाया था, लेकिन वाकई में वो गाना पहले से बहुत हिट था, तो एक वो प्रेशर आपको लगा कि गाना तो है लेकिन जस्टिफाई भी होना चाहिए, फिर उसको रीमिक्स गाना है आपको तो लोगों के जुबान पर छा जाए।
जी जी बिल्कुल, मतलब एक गाने के साथ इंसाफ होना चाहिए।
लेकिन दिल लगी कुड़ी क्योंकि आपने जस्टिफाई बिल्कुल किया है, लोगों की जुबान पर जिस तरह से वो फिर से छाया ना गाना, एक बार दो लाइनें उसकी हो जाए।
जी। दिल लगी कुड़ी गुजरात दी, हो दिल लगी कुड़ी, दिल लगी कुड़ी गुजरात दी, हो सारा फ्लोर हिला दूं, सच्ची आग लगा दूं, सारा फ्लोर हिला दूं, सच्ची आग लगा दूं। दिल लगी कुड़ी गुजरात दी, हो दिल लगी कुड़ी, दिल लगी कुड़ी गुजरात दी।
और क्या कुछ प्रोजेक्ट्स हैं सोनिया अभी आपके आगे?
आगे जो कमिंग नवरात्रि है उसके लिए मैंने माता की एक एल्बम तैयार करी और बहुत अच्छे अच्छे भजन हैं। इनफैक्ट रंग चढ़ गया माता लाल ऑलरेडी इतना ज़्यादा लाइक हिट हो चुका है, लोगों के लोग गा रहे हैं उसको।
हिट हो चुका है तो viral हो रहा है ये तो सोशल मीडिया पर।
और मतलब लोग मुझे कह रहे हैं कि यार मुझे गा के भेजते हैं तो मैं ऐसे सोचती हूँ वाओ कि मतलब ये मैं हूँ, मुझे गा रहे अभी तो मतलब सिर्फ लाइव मैंने सडनली ऐसे गाया था।
हाँ।
और इनफैक्ट इसको मास्टर सलीम जी भी बहुत गा रहे हैं अपने जागरण में।
बिल्कुल। हम्म।
और उसके बाद आ, मैंने दो तीन पंजाबी सिंगल्स रेडी किए हैं, लोगों के लिए सरप्राइज है, जितने भी मेरे फैंस हैं, फ्रेंड्स हैं, उन सबके लिए एक लाइक कोशिश कर रही हूँ छोटी सी, और अच्छा है कि कमिंग दो तीन महीनों में, दो तीन महीनों में।
हम्म। हम्म। कब तक, कब तक, कब तक? <laughs> दो तीन महीनों में पंजाबी सिंगर्स जो हैं वो सोनिया के वो भी आप सुन पाएंगे। लेकिन इसके साथ ही सोनिया, आपने अपने गुरु का जिक्र किया, जगजीत जी से आपने सीखा था, तो वो कैसे आपके, आपके साथ आपका मतलब उनसे सीखना हुआ?
जी जी। आ, मैंने एक रियलिटी शो किया था आ, मोहे रंग दे।
हम्म।
मोहे रंग दे में हंसराज हंस जी, गुलाम अली खान साहब, मतलब जितने भी बड़े बड़े जो उस्ताद लोग हैं, और जगजीत सिंह जी, ये सब जजमेंट पे होते थे।
हम्म। हम्म।
वो इतने ज़्यादा मतलब स्ट्रिक्ट थे कि जितने कंटेस्टेंट थे सब डरते थे उनसे।
हम्म।
क्या जगजीत जी, हंसराज जी आए सब प्यार से बात करते थे, गुलाम अली जी आए सब प्यार से बात करते थे, जैसे जगजीत सिंह जी एंटर करते थे सब ऐसे हो जाते थे। और मैं सबसे ज़्यादा मजाक करती थी उनसे, उनकी एक तरह से बेटी बनी हुई थी।
हाँ। हम्म।
फिर मैंने उनसे सीखना शुरू किया और मुझे बहुत प्यार करते थे, मतलब उनसे मैंने सीखा बहुत सारी। और मेरा पहला प्लेबैक, मतलब वो गाना मेरा नहीं आ पाया, होप सो मैंने एक मूवी की है the shadow of Taj, उसमें मैं एक लीड रोल में भी आ रही हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब उस टाइम पे मैंने एक बच्ची का रोल किया था, मतलब हो गया इस बात को पाँच छः साल पहले की बात है।
हाँ।
और मैंने एक सॉन्ग गाया था, मेरा लाइफ का पहला प्लेबैक जिसने मुझे सिखाया कि माइक को कैसे फेस करते हैं, वो जगजीत जी का था। उसके बाद मैंने टी सीरीज़ में बहुत सारी एल्बम्स करी हैं, टी सीरीज़ के साथ मैंने डिवोशनल बड़ा काम किया, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स किए, फिर मैं करती रही, काफ़ी सारा मैंने काम किया। तो इस दौरान मेरी उनसे मुलाकात हुई और इनसे मैंने सीखा, और हो सकता है कि शायद थोड़े टाइम के लिए मेरी लाइफ में आए, पर जितना भी उन्होंने उनसे मैं सीख पाई वो मुझे ज़िंदगी भर याद रहेगा।
सूफी आपने सीखा, तो ऐसे में हम्म, सूफी ही आप ज़्यादा गाती हैं, तो एक सूफी भी सुना दो आप दर्शकों को, आपके फैंस देख रहे होंगे इस वक्त जो आप सभी आपको।
जी, मैं सूफी ही ज़्यादा गाती हूँ। हो मो से ने ना, हो मो से नैना, मो से नैना, कागा सब तन मोरा चुण चुण खाइयो मांस रे। ये दो नैना नैना मोरे नैना मत खाइयो इनमें मोरे साईं मिलन की आस। मैनू चढ़िया रूप दा ज़हर प्यार दी बीण सुना जावे, नी अज कोई जोगी आवे। जोगी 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 हाँ जोगी हाँ जोगी हाँ जोगी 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 हाँ जी जोगी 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 जोगी।
बहुत ही खूबसूरत सोनिया।
Thank you.
आपने पंजाबी, अ, जो है पंजाबी फिल्म में भी आपने काम किया, वैसे भी आप पंजाबी और ह-, हरियाणा का एक मेल है। <laughs> आपके पापा जो है वो पंजाब से हैं, आपकी मम्मी वो हरियाणा से हैं, तो ऐसे में पंजाबी में ज़्यादा इंटरेस्ट आता है गाने गानों में या फिर हरियाणा के भी आप गाने गाती हैं?
जी बिल्कुल, हरियाणा से बिल्कुल। दोनों, मुझे दोनों लैंग्वेज बहुत अच्छी है।
हरियाणा गाने भी गाने, हरियाणा में भी गाने गाती हैं आप?
हाँ, इनफैक्ट अभी एक गाना आया है जो अपने आप में बड़ा हिट है, हट जाता वो पाछे ने।
हाँ।
वो मतलब पता नहीं आप लोग, मैंने ही गाया था। मेरे पीछे थोड़ी प्रॉब्लम हो गई थी, मेरे डैड को मेजर हार्ट अटैक हुआ था, तो that's why मैं इधर ही थी चंडीगढ़ में, तो मैं उस टाइम पे बॉम्बे नहीं जा पाई। कुछ फॉर्मेलिटी होती है जब हम एक गाना रिकॉर्ड करते हैं तो उसके बाद जब वो गाना फाइनल होता है तो कुछ पेपर वर्क होता है, वो मैं नहीं कर पाई थी, तो उसके बाद वो लाइक मेरा नहीं हो पाया।
हम्म।
हो सकता है इसमें भी कुछ अच्छा हो।
हम्म।
तो बात आती है हरियाणा और पंजाब में, मुझे दोनों लैंग्वेज बहुत ज़्यादा पसंद है।
हम्म। तो हट जाता हुआ आपने गाया तो एक बार सुना दो आप वो ज़रूर। <laughs>
ओ हट जा ताऊ हट जा, अरे हट जा रे ताऊ पाछे ने नाचण दे जी भर के ने, अरे हट जा रे ताऊ पाछे ने नाचण दे जी भर के ने, अरे आज हटाया नहीं हटूंगा, डांटे ते भी नहीं डटूंगा, मैं आज नहीं सू आप मैं नाचण दे जी भर के ने।
देखिए इसके साथ ही सरप्राइजेस बहुत सारे और हैं जो खुलने वाले हैं, सभी के सामने धीरे-धीरे करके सामने आएंगे। अ, सोनिया, इसके साथ ही आपने क्योंकि बहुत कम एज में स्ट्रगल बहुत किया है और साथ ही इस मुकाम तक आप पहुंचे हैं, एज ज़्यादा नहीं है लेकिन एक्सपीरियंस काफ़ी हो गया है ऐसे में, तो आपके जो फैंस हैं आज के समय में, आपके जितने भी फैंस हैं, आप उनको कैसे हैंडल करती हैं या ये जो कामयाबी आपको मिल रही है इसको कैसे संभालने वाली हैं आप?
हाँ, मैं सोचती नहीं कि मुझे कामयाबी मिली है।
हम्म।
मैं अभी अपने फ्रेंड्स के साथ होती हूँ तो मैं इतना ज़्यादा मतलब इनफैक्ट मुझे सामने से बोला जाता है यार तू अपने आप को कुछ समझ के रहा कर, समझा कर यार तू ये है वो, तो मैं बोलती हूँ यार मुझे जहाँ करना है वहाँ मैं करती हूँ काम, क्योंकि मेरा गला है बस, और मैं ये सोचती नहीं कि मुझे अभी कुछ मिला है, बस हाँ ये सोचती हूँ कि मेरे कुछ अगर मेरे हंड्रेड परसेंट सपने थे तो उसमें से मेरे बीस परसेंट सपने थोड़े बहुत पूरे हो गए हैं।
हाँ। हम्म।
अभी बहुत कुछ करना है वहाँ तक पहुँचने की समझती हूँ।
कामयाबी सरे नहीं चढ़ाती हैं आप और अभी बहुत एक गोल है आपका जिसको अभी हासिल करना है, लेकिन इसके साथ ही सोनिया अगर आपके उस, उस गोल के बारे में मैं जानूंगी, लेकिन उससे पहले अगर आपके स्कूल और कॉलेज लाइफ की अगर बात करें तो वो कैसी रही?
अभी तक नहीं। जी।
हालांकि कॉलेज अभी शुरू नहीं हुआ है, लेकिन स्कूल लाइफ कैसी रही, क्योंकि काम में आपका ज़्यादातर समय जाता था।
कॉलेज लाइफ नहीं, मैं नहीं जी पाई, अपना स्कूल लाइफ को नहीं जी पाई। मतलब अ, मुझे याद है कि फोर्थ क्लास तक तो ठीक था, उस टाइम तो वैसे ही बच्चे होते हैं।
हम्म। हम्म।
उसके बाद फिर मैं बहुत बिजी रही, मैं रेगुलर स्कूल नहीं जा पाती थी। मेरे स्कूल जो मेरे प्रिंसिपल सर अब वो भी नहीं रहे, मतलब उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया।
हम्म।
और अ, मैं शोज़ करना, शोज़ से आना, रात को बैठ के पढ़ना, सुबह एग्ज़ाम्स देना, फिर उसके बाद ये करना वो करना, इतना पैक रही हूँ एक टाइम पे। अभी भी हूँ, बट अब ये है कि एक स्टडी का बर्डन नहीं है, बट मैं पढ़ना चाहती हूँ और पढ़ूंगी भी आगे, ठीक ठीक सी रही।
हम्म। तो मिस करते हो आप सब?
बहुत मिस करती हूँ, इनफैक्ट मैं रोती हूँ याद करके कि यार एक टाइम ऐसा होता था, हम सारे फ्रेंड्स होते थे, सब यहाँ चले गए वहाँ चले गए, तो होता है, दुख होता है।
हाँ। लेकिन इसके साथ ही क्योंकि हर एक सिंगर का या एक्टर का कोई ना कोई आइडल जो है वो ज़रूर होता है, तो आपका आइडल कौन है?
लता मंगेशकर जी।
उनको आप अपना आइडल मानती हैं। लेकिन इसके साथ ही आपने गोल की बात की, तो आगे क्या कुछ और करना है आपको लाइफ में? और साथ ही हर एक सिंगर का एक सपना होता है कि मुझे इस एक्टर के लिए आवाज़ देनी है अपनी, या एक ऐसा ड्रीम होता है कि इसके लिए एक आश जो है मैं प्लेबैक सिंगिंग जो है वो करूँ, तो ऐसा आपके मन में है कोई अभी?
हाँ बिल्कुल, मैं सलमान भाई के लिए <laughs> उनकी मूवी के लिए मैं ज़रूर करना चाहूँगी कुछ, मतलब मेरा एक शौक है, सपना है कि मैं सलमान।
हम्म। फेवरेट एक्टर आपके सलमान खान है, और फेवरेट एक्ट्रेस की अगर बात करें तो?
आ, दो हैं, एक अनुष्का शर्मा और दीपिका पादुकोण।
तो इनके लिए आप प्लेबैक सिंगिंग भी करना चाहती हैं फिर तो। <laughs>
करना चाहूँगी, अगर मुझे चांस मिलेगा तो ज़रूर करना चाहूँगी।
बिल्कुल, लेकिन सोनिया जिस तरह से आपने बताया कि क्योंकि आप एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में हैं, अब म्यूज़िक जो है आप उस फील्ड से हैं, सिंगर हैं आप, लेकिन अभी क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जो है निकल कर सामने आती है, कास्टिंग काउच जैसी भी चीज़ें हैं, तो ऐसे में क्या लड़की होने के नाते, बेटी होने के नाते आपके सामने भी ये सब चीज़ें आई?
ये क्वेश्चन आपने बहुत अच्छा किया, इनफैक्ट मैं चाह भी रही थी कि मैं ऐसा कुछ बोलूँ। हाँ, मेरी लाइफ में बहुत बार ऐसा आया।
हम्म।
मैंने जैसा आपको पहले बताया कि कुछ फैमिली इश्यूज थे कि लड़की है ये नहीं करना, मेरे खुद के साथ आप बीती है।
हम्म। हम्म।
तो पापा मम्मी ने सपोर्ट किया मुझे बहुत, उन्होंने बोला कि पापा अगेंस्ट गए सबके कि जो करना ये करेगी अपनी लाइफ में। चाहूँगी
जी सोनिया, जैसे आपने बताया कि कास्टिंग काउच वाली जो चीज़ें हैं जिस तरह से इंडस्ट्री में अक्सर सुनने को मिलती हैं, आपने बहुत फेस किया लाइफ में, लेकिन आपने कैसे हैंडल की वो सारी चीज़ें, या जब आपके सामने वो सब चीज़ें आई तो परिवार ने आपको रोकने का प्रयास किया उस टाइम पर?
नहीं, क्योंकि परिवार को पता था कि हमारी लड़की अपने आप में बहुत बोल्ड है।
हम्म।
सामने वाले इंसान अगर आपसे गलत आके बात करेगा तो माता, मतलब जो हमारे ईश्वर हैं, जो गॉड है, उन्होंने इतनी हिम्मत लड़कियों को दी होती है कि सामने वाले की बोलती कैसे बंद करवानी वो आपको आनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
और लड़कियों को काफ़ी हर स्टेप पे, हर कदम पे फेस करना ही होता है।
हम्म।
तो अपने अंदर एक will power होनी चाहिए कि हाँ आप फेस कर सको। और मेरे पेरेंट्स, मेरे फैमिली को पता है कि सोनिया अगर कहीं पे भी है, अगर वो काम भी कर रही है या वो कहीं भी जा रही है, कैसे जा रही है, तो वो अपने आप को संभाल सकती है और उसके साथ साथ वो लोग मेरे साथ हमेशा होती हैं।
हम्म। लेकिन सोनिया, बॉलीवुड में क्योंकि धमाकेदार एंट्री आपकी हो चुकी है ऑलरेडी, तो ऐसे में अभी क्योंकि कंपटीशन भी बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, आप क्या जिस मुकाम तक आपको लगता है आपको पहुंचना है तो वहां तक कंपटीशन सबको पीछे छोड़ते हुए आप कितना आसान आपको नजर आ रहा है अभी वहां तक पहुंचना?
हाँ जी। बिल्कुल आसान नहीं है, बल्कि अभी मेन जर्नी स्टार्ट हुई है मेरी। अब तो बहुत, क्योंकि आज के टाइम पे कंपटीशन ये नहीं सिंगिंग में, हर लाइन में आप किसी भी फील्ड में चले जाओ, हर जगह आपको कंपटीशन इतना मिलेगा, इतना टैलेंट है हमारे इंडिया में, तो मतलब अपनी जगह बनाना बहुत मुश्किल है और बहुत मेहनत करनी पड़ेगी।
हम्म। हम्म।
मैं दिन रात लगी रहती हूँ, हम लोग ट्रैवल भी करते हैं, शोज़ भी करते हैं। इनफैक्ट मैं पीछे भी मेरा अभी दस दिन पहले, बीस दिन पहले एक मेरा शो था, तो हमारे एक चेन बनी हुई थी कि इक्कीस को यहाँ है, तेईस को यहाँ है, पच्चीस को यहाँ है, ये ऐसे ऐसे मतलब एक दस शोज़ मेरे लगातार थे।
हम्म।
आप यकीन मानोगे कि मैंने सिक्सटी फाइव मतलब पैंसठ घंटे मैंने लगातार ट्रैवलिंग करी है और उसके बाद शोज़ भी किए हैं।
पैंसठ। <laughs> हाँ। हम्म।
बीमार भी थी तब भी पब्लिक के सामने जाना पड़ता ऑडियंस, क्योंकि वो हमारे फैंस हमारा वेट कर रहे, तो ये सब अभी तक मैंने फेस किया।
बिल्कुल।
मैं सोचती हूँ जो लता जी को मैं आइडल मानती हूँ, उन्होंने अपनी लाइफ में कितना करा होगा, तो मैं तो इतना एक परसेंट भी नहीं हूँ। इस दुनिया दी मां मैनू समझ न आवे, ए चाहुंदे आखिर की, ए मत्थे वट क्यों पा लैंदे, जदों जम्मे घर विच धी, पुत्तां दियां हर कोई पाले जोड़ियां। मतलब जब बेटा पैदा होता है तो सब उसकी खुशियां मनाते हैं।
हम्म।
धी जम्मे जदों मत्थे पौण त्योड़ियां, सुने जांदे नहीं ओ बोल, लोकी आखदे ने जो मैनू दस अमीए नी, धियां नालों वध मापे पुत्तरां नूं करदे क्यों मोह, मैनू दस अमीए नी, मैनू दस अमीए नी।
बहुत ही खूबसूरत आपने गाया और वाकई में, अ, अ, जो, जो आपने रियलिटी है वो दिखाई कि जब बेटा जन्म होता है तो खुशियां मनाई जाती हैं, बेटी जन्म लेती है तो वहां पर बट जो है मतलब हाँ, शि-, माथे पर जो शिकन है वो नजर आने लगती है और वाकई में जरूरत है कि ये जो सोच है वो बदल जाए।
ये मैंने खुद से लिखा है। जी। और बेटी पैदा होती है तो एक मत्थे में एक शिकश, हाँ, शिकश आ जाती है।
बहुत शुक्रिया सोनिया आपका आने के लिए, आज हमारे साथ इस स्टूडियो में, अ, आने के लिए, और साथ ही गुड लक आपको आपके फ्यूचर के लिए। हम उम्मीद करते हैं आप जिस मुकाम तक जो गोल आप हासिल करना चाहती हैं वहां तक जरूर पहुंचे।
Thank you so much.
और आज बेटियां किसी भी फील्ड में बेटों से पीछे नहीं हैं। सोनिया इसका एक उदाहरण थी और बहुत सारी बेटियां हैं जो आज इस सोच को बदलने में कामयाब भी हुई हैं। मैं बेटी हूं मैं फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। अगले हफ्ते आपकी मुलाकात कराएंगे एक और ऐसी ही बेटी से। फिलहाल दीजिए इजाजत, नमस्कार।